हलो दोस्तों मैं दिल्तिवारी और आपका अपना चैनल डामेंड ड्रिल जी सपर मैं APFC में EO और AO और EPFC के लिए APFC के लिए mathematics पढ़ा रहा था लेकिन लाइट की चलते हैं मैंने साथ 2-3 दिन के लिए और रोग रखा है उसके बाद क्योंकि उस पर क्लियर फीगर नहीं आ रहा था तो यह जो है मैं यह कहना चाहरा हूं कि जितने भी बच्चे जितने भी लोग इस चैनल को देखें उसे सिर और सब्सक्राइब करें और वीडियों इसकी बिलकुल मत करें औ और जिनको जिस सब्जेक्ट पर आपका जिस सब्जेक्ट पर वीडियों चाहिए वो मैसेज करके बता सकते हैं कि मैं यह सब्जेक्ट पर पढ़ना चाहता हूं लेकिन कम से कम 15-20 बच्चे हो जाए तो ज्यादा बेटर रहता है क्योंकि अब कुछ दिन के बाद मेरा चैनल आना सोग हो जाएगा तो इसलिए मैं आप लोगों से कहना चाहिए था कि इस चैनल को जल्दी से जल्दी शेयर और सब्सक्राइब करें और कोई बड़ी बात नहीं है अगर आप 10-10 लोग भी सेयर और सब्सक्राइब करवा दें तो यह आने वाले समय में मॉनिटाइज हो जाएगा और वीडियों को बिल्कुल इसको मत करें जैसा कि प्रीवियस में हमने माइथमेटिक्स पढ़ाई है और जो है इंट्रेस्टिंग स्टोरी समय सुनाई थी आ जो है आदर अदर प्लेस का उससे मैं ऐडंटिफाइ नहीं करना चाह刚 एक इठ पर की थी और एक और आडेन्टिफाइज किया था एक गोरःपूर प्लेस की थी यह मुझे किसी ने सुनाई थी इसलिए मलब किसी ने सुनाई नहीं थी यह मला हुआ जब बच्पल में बताया जाता है उस समय बताया गया तो आए पिना किसी दे रहें के आज मैं APFC के लिए economics बताऊंगा economics में inflation क्या inflation inflation means महंगाई इस समय की बड़ी समय से बनी हुई है महंगाई गवर्मेंट क्या गरती है महंगाई जो है गवर्मेंट हर साल एक वो होता है कि जैसे RBI और monetary RBI यह कहती है कि इतने से लेकर इतने यह तक इस साल इतना महंगाई बढ़ेगी जैसे 2021-22 से 2026 तक 4 plus minus 2 यानि कम से कम 2% महंगाई बढ़ेगी क्योंकि महंगाई बढ़ना भी हमारे लिए important है क्या है महंगाई बढ़ना भी हमारे लिए important है अगर महंगाई नहीं बढ़ेगी तो लोगों की salary कैसे बढ़ेगी तो जो है इसलिए जो है महंगाई का बढ़ना जरूरी है तो 2025-2026 तक के लिए RBI ने कहा है कि महंगाई 4 plus minus 2 रहेगी यानि ज्यादा से ज्यादा 6% और कम से कम 2% अगर 6% से ज्यादा महंगाई हो जाती है कितने परसंट से अगर 6% से ज्यादा महंगाई हो जाती है और वो भी लगातार 3 quarter तक 3 quarter तक तो इसका मतलब एक कमेटी है एक वो है MPC Monetary Policy Committee वो उसे कम करने का प्रियास करती है किसको महंगाई को यानि inflation को इन्फलेशन अब जो है इन्फलेशन में यानि महंगाई अगर हम महंगाई जो है ज्यादा रहती है तो हम लोग क्या गरते हैं परेशान होते हैं डिश्टर होते हैं तो हर एक साल में कितना ज्यादा जो है इसमें भी दो प्रकार की होती है एक WPI Whole Price Index और एक CPI Consumer Price Index Consumer Price Index और Whole Price Index इस बेसिस पर महंगाई को मेजर किया जाता है अब इन्फलेशन जब हम बता रहे है तो यानि महंगाई है अगर कुछ लोग क्या गरते हैं जो है किसी चीज पर ज्यादा टैक्स लगा देते हैं तो महंगाई बढ़ जाती है यानि गवर्मेंट के दोरा ज्यादा टैक्स लगा दिया जाता है या किसी भी चीज पर लागत ज्यादा आ जाती है तो महंगाई बढ़ जाता है तो इन चीजों को देखते हुए महंगाई थ्री टाइप्स की होती है यानि इन्फलेशन ये इकोनामिक्स में है इन्फलेशन थ्री टाइप्स का ह होता है कौन-कौन सा inflation है पहला है demand-pull inflation demand-pull inflation का means क्या होता है मालो demand-pull inflation का means क्या है मालो कंपनिया कोई चीज कम बना पा रही है और उसकी demand ज्यादा है कोई चीज 100 है और खरीदने वाले एantal लोग हैं अब सबको वो चीज चहिए वो चीज सबको चहिए तो वह क्या करेंगे कोई कहेगा की कि यह कामई करें यह 10 रुपए में दो तो अगला कहेगा नहीं मुझे चेही मुझे 200 में दो तीसा कहेगा मिझे 15 में दे दो चौथा कहेगा 20 में यानि सामान जब कम हो क्या हो सामान कम हो और उसके ग्राहक यानि कंजूमर ज़ादा हो तो उसे कह जाता है डिमांड बढ़ गई अमालो सब्जी आपके मार्केट में है कोई सबची कम है लेकिन उसे खरीदने वाले बहुत जादा है क्या बहुत जादा है तो अगर बहुत जादा है तो लोग क्या करेंगे उसकी बोली जैसे बोली नहीं लगाते हैं तो उसकी बोली जो है लगाएंगे कि इतने में मुझे देदो इतने में मुझे देदो तो यान जब कोई सामान कम होता है और उसके लिए कंज्यूमर यानि कौन खरिदने वाले ज्यादा होते हैं तो उसे डिमांड पूल इंफलेशन कहा जाता है तो उस समय महंगाई बढ़ जाती है आप कोई भी सामान उठा लीजिए आप जो है जैसे की दीपावली आती है उसमों खोया ले लिए खोया लूँ गलग-गलग रेट पर बैटा है वो कहते हैं खोया जो है कोई कहता थू सेवंटीफाई कोई कहता है 300 कोई 350 क्योंकि वह उस समय देमांड ज्यादा होती है है न होली दीवाली इन समय तो वहां डिमांड पूल इंफलेशन हो गया डिमांड पूल कोई चीज बनाने में अगर हमारा खर्चा जदा हो रहा है कोई भी कंपणी है मालो यह मोबाइल बनाने में पहले कंपणी का जो टोटल एक्सपेंडीचर यानि खर्चा शेह जार आता था अब उसके इस्टुमेंट सारी चीज है महेंगी हो गई क्या हो गई महेंगी हो गई तो उसे बनाने में क्या होने लगा सामान के दाम क्या हो गए महेंगे हो गए तो उसे बनाने में जहां आठ हजार का खर्चा आता था वहां उसे दस से बारा हजार का खर्चा आने लगा अब को दस से बारा हजार का खर्चा आने लगा तो यह कहां से ँपर वह रहा हम गए यहcke से इंफलीशन आई कि गारत सैंसे एंफ दहीं तो आउन सामान मर्केट में क्या होगा मेंगा विके का जब महेंगा बिकेगा तो यह महेंगाई अच्छी नहीं होती यह काश्ट पुस इंफलेशन होता है तो समझ में आया यह यह दो प्रकार का मैंने इंफलेशन बता दिया पहला इंफलेशन बताया डिमांड पुल जिसमें कोई सामान कम है और उसे खरीदने वाले बहुत ज्या कोई सामान कोई कमपनी जूता या कोई चीज बना रही थी अम नीचे से ही उसके जो जो चीजें लग रही है उसमें है ना रहा मैटेरियल के रूप में कच्छे माल के रूप में वो चीजे महेंगे हो गई तो यह कौन सा इंफलेशन है यह काश्ट पुस इंफलेशन है built-in inflation क्या होता है built-in inflation में क्या होता है मालो built-in inflation की built-in inflation इसमें क्या होता है जब करमचारियों की salary बढ़ जाती है किसकी जितने भी Prime I am Patrick 44 जाती है वो से उनके पास पैसा ज्यादा होता है यानी फ्लियुड ज्यादा होता है कि जल्युह्ति ज्यादा होता है यानी करते हैं जो靃 मैरी स्थेट चाया और कि यह चाहले थोड़ा है थैक्षित में ज्यादा पैसा अगर पैसा कम होगा तो हम कर पाएंगे ना थेकिन अगर पैसा है तो जो है हम हरे गार पचास हाथ ती इक लाग रुप्ट रूपे सेलुरिय में पासटूं टाइम्स हो गया यानि करम्चारी का सेलुरि वड़ गई अब जब यह सेलुरिय वड़ गई तो जो सामानम क्या क्या महँगी चीज़ें ज्यादा फिकने लगेगी महेंगी चीजें ज्यादा भीकने लगेगी तो उससे एकोनामिक ग्रोथ भी ओगा और यानि महेंगाई भी हो गी है तो यह सबसे पहले इन्फलेशन बताया, इन्फलेशन दो टाइप्स का होता है, इन्फलेशन मेंज महेंगाई, महेंगाई आरवी आई, डिनोर अवो करती है, जैसे 2026 तक के लिए, मैं दुबारा रिवीजन करवा रहा हूँ, 2026 के लिए, गवर्मेंट ने कही रखा है, कि जो महेंगाई होगी, वो 4 प्लस माइनस 2 होगी, 4 प्लस माइनस 2, यानि कम से कम महेंगाई, जो सामान पिछले साल, या इस साल 100 रुपे का रहेगा, अगले साल 102, यानि 2% बढ़ गया, 4 प्लस माइनस 2 और ज्यादा से ज्यादा 6, 6 रुपे, यानि जो सामान आपका 100 रुपे में था, वो 106 और दूसा WPI, Whole Price Index, Whole Price Index आप जानते होंगे, CPI मतलब का हम लोग जो चीजें खरीनने जाते हैं, जो का कस्टुमर खरीनने जाता है, जैसे हम नॉर्मली दुकार पर जाते हैं, कोई चीज खरीनने, तो वो होता है CPI, Consumer Price Index, Whole Price Index आप जानते होंगे, डिस्टिब्यूटर या कंपनिया, ये किसी डिस्टिब्यूटर जो होते हैं, वो ट्रक ट्रक भर सामान खरीते हैं, तो वो होल प्राइस इंडेक्स है, उस पर मेजर करती है, कि महेंगाई कितनी है, RBI, तो ये बात समझ में आई, आप इसके बेसिस पर इंफलेशन, we can divide inflation into three types, first one each, first one each, demand full inflation, when customer demanded more and more for any things, then such types of inflation is called demand full inflation, समझे हैं, यानि कोई सामान क्या कम है, उससे खरीदने वाले ग्राहा ज्यादा है, तो demand full हो गया, inflation, inflation हमने बताया अच्छा भी है, दूसरा, cost, push, यानि किसी, नीचे से ही कोई चीज महेंगी आने लगे, लगे, तो जब कोई चीज महेंगी आने लगेगी, तो उस case में, वो अच्छे नहीं होती, inflation, और तीसरा होता है, जो है, तीसरा क्या होता है, built-in, built-in में क्या होता है, जब करमचारी के सरली बढ़ा दी जाए, यानि employment, जो employer हम के सरली बढ़ा दी जाए, तो जो चीज हम सस्ता खरीदे थे, वो थोड़ा महेंगा खरीदने लगे, यानि purchasing power parity जानते हो, यानि हमारी खरीदने की छम्ता बढ़ जाएगी, purchasing power parity, जब salary हो जाएगी, अच्छा, दो जगाँ purchasing power parity बढ़ती है, purchasing power parity दो जगाँ बढ़ती है, पहली जगाँ बढ़ती है, purchasing power parity, कि जब कोई सामान हम क्या करते हैं, उसका rate सस्ता खर देते हैं, जैसे कोई सामान 10 का था और हम उसरे 6 रुपे में कर दिये, तो लोग ज्यादा करीदने लगते हैं, है न, तो जहाँ हम कोई सामान एक खरीद र हैं, तो यह purchasing power parity हो गई है, और दूसरा purchasing power parity के बाद, दूसरा हमारा क्या, दूसरा है purchasing power parity के बाद, कि हमारी salary बढ़ जाती है, तब भी purchasing power parity, जैनी सामान खरीदने की power हमारी बढ़ जाती है, तो यह economics है, economics में, कल हम हो सकता है, परसों से हमारी life ठीक हो जा, तो परसों से हम सही तरीके से आपको, mathematics से जो पढ़ा रहे थे, और comment करके आप जरूर बताना, कि आपको यह class कैसी लगी, अगर class अच्छी लगी हो, तो आप red button दबाने में आपको कुछ नहीं जाता है, और bell icon जरूर on करे जरूर ने नगर रखा हूँ, तो और आने वाले समय में मैं telegram channel भी बनाने वाला हूँ, जितने लोग हमारी video देखते हैं, वो please, उनसे मैं यह कहना चाहूँगा कि मेरी telegram channel पर भी जुड़ जाए, वहाँ जो है आपको, बाद में आपको सही तरीके से पीडियम मिलने लगे है, तो जो है एक फैस्ट है, लाइटनिंग की यानि लाइट की प्रॉपर अरेंजमेंट और दूरसी, इसलिए जो है इस समय मैं video बोल कर बता रहा हूँ, ठीक, mathematics अगर हम बोल कर बताएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, वो totally written work है, ठीक, तो इसलिए अब आज जो है ये चीज़ें आप, यानि inflation और उसके types ये याद कर लेना और note कर लेना copy में, जिन्होंने नहीं पड़ रखा है, धन्यवाद